Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। उम्मीद कर रहा हूं पहला लेक्चर डोजेस फॉर्म का पढ़ लिया होगा। टैबलेट का जो पहला पार्ट था, जहां पे हम लोगों ने टैबलेट्स के बारे में बेसिक बातें सीखी थी, कैसे बनती है, ग्रेनुलेशन वगैरह, मतलब ओवरऑल सारी बातें जो फर्स्ट लेक्चर में हो गई थी वो क्या था, हमारी टैबलेट बनके तैयार हो गई थी, ठीक है ना। उससे पहले की सारी प्रोसेस हमने समझ ली। कोटेड अनकोटेड पे फोकस किया गया था क्योंकि वही हमारे सिलेबस में है। अब जब टैबलेट बनके तैयार हो गई है तो क्या टैबलेट हमारी सही है कैसे पता चलेगा? गलत तो नहीं बन गई है, उसके अंदर कंटेंट तो नहीं कम ज्यादा हो गया, ऐसा तो नहीं पेट के अंदर जाए घुले ही ना। बहुत सारी चीजें होती हैं। तो हमें टैबलेट के उस बैच को, जिस बैच में वो टैबलेट बनी है, है ना, उसको चेक करना पड़ता है। तो उसके लिए होता है एवोल्यूशन। हम क्या करेंगे, हम जांच पड़ताल करेंगे। क्या करेंगे? जांच पड़ताल कि जो हमारी टैबलेट्स बनके तैयार हुई हैं वो सही बनी हैं, हमारे मानक के अनुरूप हैं, हमारा जो क्या कहते हैं डायमेंशंस पैरामीटर जो हमने डिसाइड किए हैं ठीक वैसे ही है, कुछ गड़बड़ तो नहीं है। तो उसके कुछ तरीके हैं, ठीक है। क्या तरीके हैं, आओ देखते हैं। तो क्या क्या चीजें तरीके हैं और क्या क्या चीजें हम लोग चेक करते हैं, ठीक है। क्या क्या तरीके हैं और क्या क्या चीजें हम चेक करेंगे, तो वो तुमको अभी बात समझ में आ जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं साइज एंड शेप। तो ऑब्वियसली बात है, मान लो एक ही टैबलेट है, कोई इतनी बड़ी है, कोई इतनी बड़ी है, कोई ऐसी है, तो गड़बड़ हो जाएगा मामला, है ना। दिक्कत ये हो जाएगी, पेशेंट कंफ्यूज हो जाएगा कि ये सारी टैबलेट एक जैसी है या नहीं है। तो साइज और शेप उस सबका एक समान होना चाहिए, उस बैच में टोटल जितनी टैबलेट बन रही हैं। तो it can be dimensionally described and control, ठीक है ना। तो जो साइज और शेप है वो डायमेंशनली, कुछ डायमेंशंस होते हैं, इतने मिलीमीटर थिकनेस है ना, <coughs> ये इसका शेप होगा सर्कुलर वो, और उसको क्या किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है। तो हम लोग करते क्या है, the thickness of tablet is only variable. जो टैबलेट की थिकनेस है वो थोड़ी बहुत हम वेरिएशन कर सकते हैं, बट जो क्या है इसका शेप और साइज जो है वो मेंटेन रहना चाहिए। थिकनेस थोड़ी बहुत कम ज्यादा हो सकती है। Tablet thickness can be measured by micrometer. अब कितनी कम ज्यादा हो सकती है, ठीक है ना। Thickness of tablet only variable, एक ही जो थिकनेस है वो वेरिएबल होता है। पंचिंग मशीन में जो छेद वगैरह रहता है, ठीक है ना, वो लगभग क्या होते हैं, एक समान रहते हैं, तो गोलाई तो लगभग एक जैसी आ जाती है। अब थिकनेस थोड़ी सी कम ज्यादा हो सकती है, किसी की मोटाई ज्यादा है, किसी की मोटाई कम है। तो उसको हम लोग कैसे मेजर करते हैं, हमारे पास एक इंस्ट्रूमेंट होता है, इसका नाम क्या है, माइक्रोमीटर। मैं यहाँ इंस्ट्रूमेंट नहीं दिखा रहा हूँ, केवल नाम जान लो, माइक्रोमीटर। इस तरह से उसमें लगा होता है, उसके बीच में टैबलेट फंसा देते हैं और हम उसकी थिकनेस को नाप लेते हैं। और बाय अदर डिवाइस या किसी और डिवाइस, डिवाइस मतलब किसी और मशीन से हम लोग उसको नाप लेंगे। Tablet thickness should be controlled, वो कंट्रोल होनी चाहिए with in plus minus five percent variation, यानी कि जो हमारा डिसाइडेड है उसमें या तो उससे फाइव परसेंट कम या उससे फाइव परसेंट ज्यादा, लेकिन उससे ज्यादा वेरिएशन नहीं आना चाहिए, ठीक है ना। केवल प्लस माइनस फाइव परसेंट का वेरिएशन ही स्टैंडर्ड वैल्यू में रहना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। बात क्लियर हो गई। अब दूसरा क्या है वेरिएशन, दूसरा हमारे लोग क्या देखते हैं एवोल्यूशन करते वक्त, यूनिक आइडेंटिफिकेशन मार्किंग। अगर हम लोग कोई मार्किंग दे रहे हैं टैबलेट पे, ए बी सी डी करके, या टैबलेट का नाम लिख रहे हैं या कंपनी का नाम लिख रहे हैं, क्या वो आ गई है प्रॉपर? ऐसा नहीं कुछ पे आ रही है मार्किंग, कुछ पे नहीं आ रही है। This marking utilize some form of embossing, ठीक है ना, एम्बोसिंग मतलब एक तरह छपाई है उसके ऊपर, ठीक, इनग्रेविंग और प्रिंटिंग, ठीक है, एम्बोसिंग, इनग्रेविंग, प्रिंटिंग, थोड़ा सा अंतर है। एम्बोसिंग होता है उभार, प्रिंटिंग होती है छपाई, और इनग्रेविंग होता है गड्ढा कर देना, है ना, किसी के अंदर गड्ढा करके छपाई, मतलब ए बी सी डी लिखना, किसी के ऊपर जिसको हम उभार आता है वैसे लिखना, या प्रिंट कर देना, ठीक है ना। हम इन तीनों माध्यम से कर सकते हैं। अब these marking include company name, symbol, product code, product name etcetera, ठीक है ना। तो ये जो मार्किंग्स है हम इसको भी टेस्ट करते हैं क्या सबके ऊपर प्रॉपर आई है या नहीं आई है ना। उसके बाद हम लोग क्या चीज टेस्ट करते हैं, ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टीज। ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टीज पता ही है, पता है ना, फार्माकोग्नोसी में पढ़ा पढ़ा होगा, है ना, कौन सी होती है, टच, टेस्ट, स्मेल वगैरह। तो हम लोग चेक करते हैं कलर डिस्ट्रीब्यूशन, जो कि यूनिफॉर्म होना चाहिए विद नो मॉटलिंग। मॉटलिंग मतलब होता है ऐसा नहीं कहीं पे कलर कम है कहीं ज्यादा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। For visual colour comparison compare the colour of sample against the standard colour. Visually देखेंगे तो हम लोग एक स्टैंडर्ड टैबलेट और एक हमारी बनी हुई टैबलेट दोनों को मैच करेंगे, दोनों का कलर एक जैसा लिखना चाहिए, अंतर नहीं आना चाहिए, ठीक है ना। Now presence of odour, colour same होना चाहिए, ऑर्डर किसी टाइप का कोई स्मेल जो है, ठीक है ना, स्मेल ऐसा नहीं है कि नहीं आनी चाहिए, स्मेल आ सकती है, कुछ टैबलेट्स होती है उनमें से खास स्मेल आती है, वो उसकी केमिकल की स्मेल होती है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्मेल फिर सब में एक जैसी आनी चाहिए, ठीक है ना। The presence of odour in a batch of tablet indicate the stability problem. कई बार क्या होता है किसी खास तरह की स्मेल स्टेबिलिटी प्रॉब्लम दिखा सकती है, such as the characteristic odour of acetic acid in aspirin tablet. Aspirin tablet के अंदर जब acetic odour, acetic acid create होता है तो उसकी एक खास तरह की स्मेल आती है, तो स्टेबिलिटी प्रॉब्लम है। दूसरा, presence of odour could be characteristic of drug. जो ऑर्डर है वो ड्रग की कैरेक्टरिस्टिक भी हो सकती है, मतलब ड्रग की वजह से ही आ रही हो। तो जरूरी नहीं है कि हर बार जो स्मेल आ रही है, ऑर्डर आ रहा है, वो खराबी की ही वजह से आ रही है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल है विटामिन का, एडेड इंग्रेडिएंट का हो सकता है, मतलब विटामिन जो तो जो भी तुम कैप्सूल खाते हो कभी भी देखना, विटामिन वाले कैप्सूल, बीक कैप्सूल वगैरह होता है, उनमें बड़ी अजीब सी स्मेल आती है, ठीक है ना। कई बार कुछ इंग्रेडिएंट्स हम ऐड करते हैं, फ्लेवरिंग एजेंट वगैरह, उसकी स्मेल आती है कई बार, ठीक है। और the dosage form, film coated tablet have a characteristic odour. जब फिल्म कोटिंग की जाती है उस कोटिंग की कई बार क्या होती है, अलग से स्मेल आती है, तो ये ओके है।
बट अगर ऑर्डर स्टेबिलिटी को लेकर के आ रहा है, वो हम पता होता है जब बैच में पर्टिकुलर टैबलेट बनती है, जैसे एस्पिरिन की बनेगी तो उसमें खास तरह का ऑर्डर आ रहा है तो हम समझ जाएंगे कि एसिटिक एसिड का प्रोडक्शन हो गया है, वो गड़बड़ हो गया मामला। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो इस तरह से हम लोग चेकिंग करते हैं। तो देखो हर एक चीज की चेकिंग हो रही है, हमारी टैबलेट की पूरा प्रोसेस होती है, एवेल्युएट किया जाता है हर एक एंगल से। ठीक है, तो तुम्हारे पास क्वेश्चन आ सकता है, पांच नंबर में आएगा give the evolution of tablet, तो लिखो इसमें सारे पॉइंट्स, अदरवाइज दो या तीन नंबर में आता है कि any three test, any three evolution test, तो कोई भी सात आठ करवा रहा हूं यहां पर, उसमें से कोई भी दो या तीन लिख करके आ जाओगे। ठीक है ना। हार्डनेस एंड फ्राइबिलिटी, कितना हार्ड है और कितना मुलायम है, कितना हार्ड है और कितना मुलायम है। Okay, tablet require a certain amount of strength, जाहिर सी बात है टैबलेट के पास कुछ मजबूती होनी चाहिए और हार्डनेस होनी चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, बहुत जल्दी टूट जाएंगी, क्योंकि है ना टैबलेट इधर से उधर है ना, बास्केट से इधर उधर हम लोग कुरोते हैं, पैकिंग के लिए जाती हैं, टकराती हैं आपस में, तो टूटने के चांस होते हैं, तो थोड़ा सा हार्ड तो होना चाहिए। एंड रेजिस्टेंस टू फ्राइबिलिटी, ठीक है, और जो उसका रेजिस्टेंस टू फ्राइबिलिटी, फ्राइबिलिटी मतलब हो गया एक तरह से उसका जो मुलायमपन है, ठीक है ना, ऐसा भी ना हो कि वो इतनी मुलायम हो कि टूटी जाए, तो हार्ड होनी चाहिए उसको, और फ्राइबिलिटी एक तरह से टूटना नहीं है उसको। टू विदस्टैंड मैकेनिकल शेक्स, इतना मुलायम नहीं होना है कि मैकेनिकल शेक ऐसे हिलडुल रहे हिला दिया गलती है टैबलेट को तो वो टूट फूट जाए। ऑफ हैंडलिंग, जब हम लोग हैंडलिंग करते हैं, हैंडलिंग मतलब दवा बन गई है, बा, बास्केट भर गया, ले जा करके उधर पे डाल रहे हैं, तो इतने में ही भर गया है, ले जा रहा है, आपस में टकरा रही हैं दवाइयां, उसमें टूटना नहीं चाहिए दवाइयों को, that is called mechanical shake of handling. ठीक है, हैंडल करते वक्त जब दवाइयां बना रहे हैं। In manufacture, packaging and shipping, या हम पैकेज, पैकेजिंग कर रहे हैं या हम शिपिंग कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, तो ये तीनों कंडीशन ऐसी है जहां पर दवाइयां आपस में टकराती हैं, ऐसी स्थिति में उनको टूटना नहीं है। Hardness generally measure the tablet crushing strength. Hardness में हम लोग जनरली क्या देखते हैं, टैबलेट क्रशिंग, कितना प्रेशर पड़ने पर, कितना वजन पड़ने पर टूट जाती है, है ना। जनरली हार्डनेस में हम लोग ये चेक करते हैं। तो कह रहा है tablet hardness can be defined as the force required, कितना फोर्स हम लोग करते क्या इस तरह से ये होता है, हमारे पास इंस्ट्रूमेंट होता है, इसके बीच में हम लोग ऐसे टैबलेट को रख देते हैं और फिर इसको दबाते हैं, और जब दबाते हैं तो प्रेशर उसके ऊपर लगा होता है, मीटर लगा होता है, प्रेशर देखते हैं कितने प्रेशर पे जस्ट टूटती है, वो प्रेशर नोट कर लेते हैं, ठीक है ना। तो कह रहा है tablet hardness can be defined as the force required breaking a tablet. ठीक है, अब कुछ बच्चे कहेंगे सर यहाँ फोर्स लिखा, आप प्रेशर बोल रहे हो, भैया फोर्स क्या होता है, प्रेशर क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया है ना, तो ये सब आपस में लिंकअप है, फिजिक्स पढ़ी होगी तो चाहे प्रेशर के टर्म में निकालो चाहे फोर्स के टर्म में निकालो, बात एक ही है। और फिर फोर्स क्या होता है, फोर्स इक्वल टू एम जी होता है, दैट्स इक्वल टू के जी में आता है। तो फिजिक्स की टर्म्स है सारी, इनसे परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो हम लोग एक फोर्स लगाते हैं उसको तोड़ने के लिए इन डायमेट्रिक कंप्रेशन। अगर टैबलेट ऐसी है ना तो हम ऐसी ऐसी लंबी लंबी फोर्स लगाएंगे, ठीक है ना, ऐसे दो के बीच में दबा करके।
In this test tablet is placed between the two anvils. Two anvils मतलब इस टाइप से दो चीजें होती हैं, ऐसे करके बीच में रख देंगे और फिर ठीक है, जैसे मान लो टैबलेट रख दी गई है बीच में, ठीक है, और फिर घुमा रहे हैं इसे, प्रेशर या दबा रहे हैं या तरीका होता है उससे हम प्रेशर बढ़ाते हैं, फोर्स लगाते हैं, ठीक है। एनविल क्या होगी, दो ऐसे खांचे जिनके बीच में टैबलेट फंसाई जाएगी, उसे एनविल कहेंगे। Force is applied to the anvils, anvils के ऊपर प्रेशर फोर्स लगाया जाता है। And the crushing strength that just cause the tablet to break, और वो क्रशिंग स्ट्रेंथ जो कि टैबलेट को जस्ट तोड़ दे वहीं पर रोक देते हैं और उसको मेजर कर लेते हैं कि इतना फोर्स पड़ने पर टैबलेट टूट गई। अब कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, तो मॉन्स-, आ, मॉन्सेंटो टेस्टर है, स्ट्रॉन्ग कॉप टेस्टर है, फाइजर टेस्टर है, एरविका टेस्टर है और, आ, शेल्यूनिंगर टेस्टर है। तो इनके डायग्राम्स लोग देख सकते हो। डायग्राम अभी हमारे लिए यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, टेस्टर के नाम मैंने बता दिए हैं, ठीक है। कोई एक अगर डायग्राम बनाना चाहते हो बना सकते हो, अदरवाइज इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये टेस्टर है, इन्हीं के बीच में टैबलेट फंसाई जाती है और फिर उसकी स्ट्रेंथ को नापा जाता है। जनरली अगर हम बात करें, hardness for compressed tablet is 5 to 8 KG, लगभग 5 से 8 किलो का वजन जब पड़ेगा, उतना फोर्स जब लगेगा, तब जाकर के टूटना चाहिए, एक आइडियल कंडीशन है ये। फ्राइबिलिटी की बात करें, friability of a tablet can determine in laboratory by Roche friabilator. वो तो हार्डनेस हो गई। अभी रोचे फ्राइबिलेटर क्या होता है, दिस कंसिस्ट ऑफ, इसके अंदर क्या क्या होगा, एक प्लास्टिक का चैम्बर होता है that revolves eight 25 RPM. एक प्लास्टिक का चैम्बर होगा, ऐसे घूमेगा, 25 चक्कर लगा लेगा एक मिनट के अंदर। Dropping the tablet through a distance of 6 inches, जैसे मान लो ये गोल डब्बा है प्लास्टिक वाला, 6 इंच ऊपर से हम डालेंगे इसके अंदर और ये ऐसे गोल गोल घूम रहा है, ठीक है। Which is then operate for 100 revolution, और उसको फिर हम लोग 100 रिवोल्यूशन पूरा कराते हैं, है ना, यानी कि एक मिनट, यानी कि लगभग 4 मिनट तक चलाएँगे तो 100 चक्कर पूरे हो जाएँगे। द टैबलेट आर रीवेड, अब उसके बाद हम टैबलेट को दोबारा से वेट करते हैं। स्टार्टिंग में टैबलेट का वेट ले लिया, इस फ्राइबलेटर के अंदर डाल दिया, है ना, 100 चक्कर घुमाया है ये प्लास्टिक ऐसी, इसके अंदर टैबलेट रही है, अगर कमजोर होगी तो उसके अंदर किनारे से चूरा चारा निकल गया होगा, है ना, हल्का हल्का सा टुकड़े टुकड़े से निकले होंगे, ठीक है। Compress tablet that lose less than, अब बोल रहा है ऐसी टैबलेट, कंप्रेस टैबलेट मतलब कंप्रेस रखो ना रखो, कंप्रेस साइड टैबलेट कंप्रेस होती है। Compress tablet that lose less than 0.5 to 1% of the tablet weight, जो इस 0.5 से लेकर 1% से कम वेट लूज करती हैं इस फ्राइबलेटर में डालने के बाद, कंसीडर्ड एक्सेप्टेबल, वही मान्य होती है टैबलेट। मान लो फ्राइबलेटर में डाला, 100 चक्कर पूरे, उसका उसने वेट किया और इससे ज्यादा वेट उसने लॉस कर दिया, चूरा चूरा ज्यादा निकल गया, तो वो टैबलेट कमजोर मानी जाएँगी फिर। क्लियर है?
ठीक है, आगे आते हैं। अब वेट वेरिएशन, टैबलेट का वेट देख ले हम लोग, सारी लगभग बराबर है या नहीं है। तो take 20 tablet and weight individually. हम लोग यहां पर क्या करेंगे, 20 टैबलेट ले लेंगे और इन 20 की 20 टैबलेट को अलग-अलग हम लोग क्या करेंगे, वेट करेंगे। ठीक है, कैलकुलेट एवरेज वेट, फिर उनका हम लोग एवरेज वेट लेते हैं। एवरेज वेट पता है ना क्या होगा, 20 टैबलेट है, सबका वेट लिख के डिवाइड बाय 20 कर देंगे। And compare the individual tablet weight to the average, और फिर जो एक इंडिविजुअल वेट था टैबलेट का उसका वेट और इस एवरेज वेट का, एवरेज वेट को एंड इंडिविजुअल, इंडिविजुअल मतलब सिंगल एक टैबलेट का वेट हम लोग क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। The tablet pass the USP test, अगर, अ, जो टैबलेट है no more than 2 tablets are outside the percentage limit, जो परसेंटेज लिमिट है उसकी, उसमें जितनी हमने 20 टैबलेट का वेट किया है ये, उसमें से 2 टैबलेट से ज्यादा बाहर नहीं होनी चाहिए। थोड़े से कंफ्यूजिंग होगी लैंग्वेज, मैं फिर से बताता हूं। मैं हम लोग यहाँ पे सेट कर, यहां तक बात समझ में आ गई, हमने 20 टैबलेट ले ली, कैलकुलेट एवरेज वेट, हमने एवरेज वेट ले लिया, फिर उसको हमने कंपेयर किया इंडिविजुअल वेट से, indi-, uh, the individual tablet weight, ठीक है, टू द एवरेज। अब बात समझना, ये एवरेज वेट है, हमने इंडिविजुअल लिया 1 2 3 4 5 6 करते करते पूरी की पूरी 20 टैबलेट का अलग-अलग वेट ले लिया। ठीक है, आप सपोज उदाहरण के लिए एवरेज वेट जो है, एवरेज वेट आ गया लेट, अ, 5 ग्राम, कितना आ गया 5 ग्राम। अब इंडिविजुअल वेट जो आ रहा है, किसी का आ रहा है 4.9 ग्राम, किसी का आ रहा है 4.8 ग्राम, ठीक है, इस तरह से किसी का 5 ही ग्राम आ रहा है पूरा, इस तरीके से आ रही है। अब या तो सबका इसी रेंज में रहेगा तो ओके है, लेकिन अगर दो टैबलेट, मान लो एक का आ गया 3.5, दूसरे का आ गया, आ, ये आ गया 4.5, दूसरे का आ गया 5.5, मान लो दो टैबलेट ऐसी हैं जो इसके रेंज से, जो लिमिट है इसकी, जो रे-, अ, वेरिएशन होता है उसके दायरे के बाहर हैं, दो टैबलेट तक बाहर हैं तो, तो ठीक है, लेकिन अगर दो टैबलेट से ज्यादा हैं तो फिर ये स्लॉट मेरा गड़बड़ है। बात समझ में आई? ठीक है, वापस रिपीट करके देखना। हम एक एवरेज वेट लेते हैं, फिर हर एक टैबलेट को वेट करेंगे और उससे कंपेयर कराएंगे, इसके आसपास ही रहना चाहिए सबका वेट। ठीक है, अगर मान लो दो टैबलेट का वेट इसके आसपास नहीं रहता तो, तो ठीक है, दो से ज्यादा टैबलेट अगर उनका वेट गड़बड़ है तो फिर ये स्लॉट मेरा गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, और अगर दो टैबलेट तक ही रहती है या उससे भी एक का भी नहीं रहता है तो ये यूएसपी टेस्ट हमारा क्या होता है, पास हो जाता है। बात समझ में आई, क्लियर है? वेट देख लिया हमने। कंटेंट यूनिफॉर्मिटी, कंटेंट यूनिफॉर्मिटी मतलब क्या सभी टैबलेट्स के अंदर एक समान कंटेंट, कंटेंट है, सबके अंदर एक जैसा कंटेंट है, ऐसा नहीं किसी के अंदर कम है किसी के अंदर ज्यादा है। अगर कम ज्यादा भी है तो कितना होना चाहिए, आओ देखें।
तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, लगभग 30 टैबलेट को चुन लेंगे, ठीक है। 30 टैबलेट ले ली हमने, 10 ऑफ these acid, 10, इसमें से 10 टैबलेट जो बनी हुई उनको एसिड, एसिड करने का मतलब होता है उसको निकाल करके पूरी टेस्टिंग करी जाती है कि कितना केमिकल है, क्या है, सब कुछ पूरा एक तरह से ऐसे करेंगे इसका हम लोग, ठीक है। 10 का फुल्ली ऐसे करेंगे। The tablet pass the test if 9 of the 10 tablet, 10 थी, इस 10 में से 9 टैबलेट, एक नहीं पास कर रही कोई बात नहीं, 9 टैबलेट, 10 में से 9 tablet must contain not less than 85% and not more than 115%, ठीक है ना। मान लो 100%, हाँ, मान लो 10 ग्राम है या 100 ग्राम, 100 मिलीग्राम का क्या है डोज है, तो 9 टैबलेट के अंदर 85 ग्राम से लेकर के 115 ग्राम तक, अ, मिलीग्राम तक क्या है हमारा केमिकल होना चाहिए, कम से कम 9 टैबलेट के अंदर, तो, तो ठीक है, ठीक है। उसमें भी एक कंडीशन है, of the labelled drug content and the 10th tablet, 9 के अंदर तो इस रेंज में रहना चाहिए, और जो एक टैबलेट में अगर गड़बड़ है भी मामला तो कितना होना चाहिए गड़बड़, केवल not less than 75%, not more than 125% of the labelled content, यानी कि जो गड़बड़ मामला है वो 75 मिलीग्राम से लेकर के 125 मिलीग्राम के बीच में रहेगा, यानी कि कम से कम उसके अंदर 75 मिलीग्राम हो सकता है, उससे नीचे नहीं होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा उसके अंदर 125 मिलीग्राम होना चाहिए, उसके ऊपर नहीं होना चाहिए, इसके बीच में तो, तो ओके ही है, ठीक है। अगर इसके नीचे है या उसके ऊपर है तो मामला गड़बड़ है, तो मेरा ये बैच गड़बड़ माना जाएगा। तो 9 टैबलेट तो कम से कम ये होनी चाहिए, 10वीं टैबलेट ऐसी होनी चाहिए, तो ही ये वैलिड माना जाएगा। वैलिड मतलब ये जो बैच, जिस बैच में टैबलेट बन के आई है वो बैच को हम सही मानेंगे, अदरवाइज उस बैच को खारिज कर देंगे, ठीक है। If these condition are not met, अगर ऐसा नहीं होता है, मान लो ये कंडीशन सेट नहीं हुई, उसके बाद रिमेनिंग 20 टैबलेट, उन अगली जो 20 टैबलेट है उनको भी हम लोग क्या करेंगे, ऐसे करेंगे, प्रॉपर तरीके से चेक करेंगे केमिकल बाकायदा, ठीक है ना। Individually and none may fall outside the 85 से 115 रेंज। और अब जो अगली 20 टैबलेट है उनका जब ऐसे करेंगे, उनमें से किसी भी टैबलेट को इस रेंज से बाहर नहीं होना चाहिए, तो ये सही माना जाएगा। क्लियर हो गया। तो कंटेंट यूनिफॉर्मिटी मतलब सबके अंदर मेरा जो केमिकल कंटेंट है सेम होना चाहिए या सेम के आसपास रहना चाहिए। डिसइंटीग्रेशन टेस्ट, ठीक है। डिसइंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है कि एक तरह से ये समझ लो कि जो टैबलेट है वो हमारी बॉडी में जाकर के टूटनी भी तो चाहिए, कैसे टूटती है उसका टेस्ट है यहाँ पर, कितना टाइम में टूट जाना चाहिए। तो कह रहा है the USB device to test disintegration use, ये यूएसबी डिवाइस है, इसके अंदर 6 ग्लास ट्यूब होते हैं, ये देख पा रहे होगे अगर, तो 6 ग्लास ट्यूब है, 1 2 इस तरह से ये और ये इस तरह से 1 दो, तीन, चार, पांच और ये छह, टोटल छह है। क्लियर है? ठीक है। That are three inch long, तीन इंच लंबी होती है ये। ओपन एट द टॉप, ऊपर यहां खुली हुई है, ठीक है। And, uh, ten number mesh screen at the bottom. Actually नीचे से बंद नहीं है ये, नीचे से भी क्या होती है ये खुली होती है। यहां पर क्या लगी हुई है, जाली लगी हुई है। यहां पे क्या लगी हुई है, नीचे की तरफ जाली लगी हुई है। नीचे क्या लगी हुई है, मैश, मैश मतलब जाली लगी हुई है। क्लियर है? अब हम लोग क्या करेंगे, समझो बात को, डिवाइस समझ में आ गया ये, ठीक है। बॉटम एंड नीचे की तरफ जाली लगी हुई है। अब देखो, to test for disintegration time, कितने टाइम में डिसइंटीग्रेट हो जाएगी, टूट जाएगी, उसको टेस्ट करने के लिए one tablet is placed in each tube. हर एक ट्यूब में एक एक टैबलेट को डालेंगे, हर एक ट्यूब में एक एक टैबलेट को डालेंगे। And the basket rack is positioned in one litre beaker of water. एक लीटर का जो बीकर होता है उसके अंदर इसको डाल देंगे। सिमुलेटेड गैस्ट्रिक फ्लूइड और सिमुलेटेड इंटेस्टाइनल फ्लूइड, ये जो पानी होगा इसका लगभग वैसा ही होना चाहिए जैसा कि हमारा पेट स्टमक में या इंटेस्टाइन के अंदर फ्लूइड पाया जाता है, वैसा ही कंटेंट क्रिएट करके उसके अंदर इसको रखेंगे, क्योंकि टैबलेट को हमारे पेट के अंदर जाना है, पानी के अंदर नहीं घुलना, ठीक है ना। टेम्परेचर कितना सेट करेंगे, 37 डिग्री सेंटीग्रेड जो हमारी बॉडी का होता है, प्लस माइनस टू डिग्री, ठीक है, वेरिएशन कर जाता है हमारी बॉडी के अंदर, कई बार कहीं पे टेम्परेचर थोड़ा कम है, कहीं ज्यादा, चल जाएगा इतना। Such that the tablet remain 2.5 centimeter below the surface of liquid on their upward movement and not closer than 2.5 centimeter from the bottom of the beaker in their downward movement, ठीक है ना। तो क्या है कि जब ये मूव करेगा, ठीक है ना, जब ये मूव करेगा, ठीक है, इसके अंदर, तो जो टैबलेट है, मेरी टैबलेट है ऊपर से 2.5 सेंटीमीटर, नीचे से 2.5 सेंटीमीटर, इसके नीचे ना जाए मेरी टैबलेट, इसके ऊपर ना रहे, यहां कहीं पे बीच में रहनी चाहिए मेरी टैबलेट, ताकि उसे पर्याप्त पूरे क-, सही मात्रा में क्वांटिटी में पानी मिले, ठीक है, यानी कि जो ये फ्लूइड इसके अंदर डाला गया है, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? जब ये आप मोशन में आएगा डिसइंटीग्रेटर, जब ये मोशन में आएगा तो ये रहना चाहिए। अब मूव द बास्केट, ठीक है, बास्केट को क्या करेंगे, मूव करेंगे, containing tablet up and down through a distance of 5 to 6 centimetre, ठीक है, 5 से 6 सेंटीमीटर ऊपर नीचे मूव कराएंगे। Frequency of 28 to 32 cycles per minute, है ना, ऐसे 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 एक मिनट के अंदर 28 से 32 साइकिल हो जाएंगी, 1 2 3। इससे क्या होगा, हिलेगा, क्योंकि हमारी बॉडी भी हिलती डुलती है, अंदर मोशंस रहते हैं, मसल्स क्या है कॉन्ट्रैक्शन करती है तो मोशंस रहते हैं, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है क्या हो रहा है, बात समझ में आ रही है, ये बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब According to the test, tablet must disintegrate and all particle must pass out through the 10 mesh screen. ठीक है, टेस्ट अगर सही मायने में मतलब टैबलेट मेरी सही है तो वो टैबलेट टूट जाएगी और जो 10 नंबर की स्क्रीन है उससे सारी की सारी टैबलेट पास हो जाएगी टूट करके। ठीक है, अभी घुली नहीं है, केवल टूटी है, अभी ध्यान रखना घुली नहीं है अभी। If any residue remain it must have soft mass. अगर कोई रेसिड्यू बचता है, अगर कोई पार्ट बच जाता है, मान लो मैश को पास नहीं करता है, तो वो सॉफ्ट मास होना चाहिए, हार्ड चीज नहीं होनी चाहिए कोई भी। डिसइंटीग्रेशन टाइम की बात करें अगर हम लोग, अनकोटेड टैबलेट का लगभग 5 से 30 मिनट का रहता है अनकोटेड का, ठीक है ना, पढ़ चुके हैं हम लोग कल। कोटेड टैबलेट की बात करें तो अनकोटेड का लगभग 5 से 30 एवरेज मान ले तो 15 मिनट का है। कोटेड टैबलेट में जो फिल्म कोटेड होती है वो 30 मिनट में टूट जाती हैं, अदर कोटेड है वो 60 मिनट लेती हैं। एंट्रिक कोटेड है should not disintegrate in 120 minute, 2 घंटे से पहले उसे डिसइंटीग्रेट नहीं होना है, ठीक है। और डिस्पर्सिबल या सॉल्युबल टैबलेट हो तो 3 मिनट के अंदर अंदर घुल जाना उसको चाहिए। एफरवेसेंट टैबलेट को 5 मिनट के अंदर ही अंदर क्या हो जाना चाहिए, डिसइंटीग्रेट हो जाना चाहिए, टूट जाना चाहिए इस टेस्ट में, ये जो टेस्ट हम लोग कर रहे हैं। तो डिसइंटीग्रेट का मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, टैबलेट को तोड़ रहे हैं कि बॉडी के अंदर जाकर के टैबलेट मेरी टूट जाए। बात समझ में आई, क्लियर है? तो ये तुम्हारा बेटा इंपॉर्टेंट भी रहेगा, ठीक है ना। इसको आगे आईएमपी डाल लेना, इसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना, क्लियर है, ठीक है। चलें आगे, चलो आगे आते हैं डिसोल्यूशन टेस्ट। अब जब टूट गई है तो अब वो घुलेगी, पूरी घुल जाएगी, जैसे पानी के अंदर नमक डालो तो पूरी घुल जाती है। तो a single tablet is placed in a small wire. इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक जाल का बना हुआ बास्केट, ठीक है, यहाँ पे डायग्राम दिखाऊं, ऐसे जाल नुमा एक वो रहेगा, बास्केट रहेगी, इसके अंदर हम लोग अपनी टैबलेट को डाल देते हैं, ठीक है। Attach to the bottom of the shaft connected to a variable speed motor. एक मोटर रहती है यहाँ पर, उसके शाफ्ट से ये कनेक्ट रहता है इस तरीके से, नीचे ऐसे है बास, आ, जाली नुमा जो है एक बास्केट है, मतलब एक छोटा सा समझ लो कि कमरा टाइप है, जाली नुमा बास्केट समझ लो, उसके अंदर टैबलेट पड़ी हुई है, जाली का बना हुआ एक छोटा सा केज है, जाल है, उसके अंदर टैबलेट पड़ी हुई है, इसके इस एंड से मोटर लगी हुई है, मोटर इसको क्या करेगी, गोल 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 घुमाएगी, ठीक है। तो वेरिएबल स्पीड मोटर मतलब हम उस मोटर की स्पीड को कम ज्यादा कर सकते हैं। The basket is immersed in dissolution medium, इसको हम लोग इस मीडियम में, ये पूरा मीडियम के अंदर क्या कर दिया, डिसॉल्व कर दिया है, मतलब, आ, डुबा दिया है। और इमर्स्ड, इमर्स मतलब उसे अंदर डाल दिया है पानी के, एज स्पेसिफाइड इन मोनोग्राफ। तो मीडियम कैसा होना चाहिए, जैसा कि मोनोग्राफ में स्पेसिफाइड है, क्योंकि वो मीडियम हमारे पेट के अंदर मौजूद पानी लिक्विड से मैच करता हुआ होना चाहिए। कंटेंट इन 100 एम एल फ्लास्क, ये कितना होना चाहिए, 100 एम एल फ्लास्क का होना चाहिए। Okay, The flask is cylindrical, flask कैसा होगा? सिलेंड्रिकल होगा, देख सकते हैं हम लोग। विद अ हेमिस्फेरिकल बॉटम, इसका बॉटम कैसा है? हेमिस्फेरिकल है, ठीक है। The flask is maintained at 37 plus minus 0.5 degree, ठीक है, 37 प्लस माइनस 0.5 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब इससे ज्यादा वेरिएशन नहीं होना चाहिए जो हमारी बॉडी का टेम्परेचर होता है। By a constant temperature bath, एक कांस्टेंट टेम्परेचर बाथ नीचे रख देते हैं पानी का, उसके अंदर इसको डुबा के रखते हैं ताकि इसका टेम्परेचर मेंटेन रहे। The motor is adjusted to turn at a specified speed, इस मोटर को हम लोग सेट करते हैं एक खास रफ्तार के लिए, ठीक है। And sample of fluid are withdrawn at interval, अब यहां पर इसके आसपास जो पानी है उसको समय समय पर हम लोग निकालते रहते हैं कि हम चेक करते हैं उस पानी के अंदर कितनी दवाई आ गई घुलकर, है ना। देखो पूरी टेस्टिंग होती है। विड्रॉन मतलब निकाल लेना, at intervals to determine the amount of drug in solution, कि कितना ड्रग है ना, पांच पांच मिनट में दस दस मिनट में पानी निकाल निकाल के थोड़ा थोड़ा टेस्ट करते जाएंगे कि कितना ड्रग आ गया है, तो उससे हमको आइडिया लगेगा कि ये ड्रग हमारी बॉडी में जाने के बाद कितनी देर बाद पूरा पूरा हमारी बॉडी के अंदर आ जाएगा। क्लियर है बातें? तो ये था हमारे पास डिसोल्यूशन टेस्ट। क्लियर है? And this is a end of this lecture. मैंने कहा था छोटा लेक्चर होगा क्योंकि यहाँ पे समझाने वाली चीज थी, इसको मर्ज नहीं कर सकते पहले वाले लेक्चर से। एक चैप्टर, सॉरी, एक लेक्चर और आएगा टैबलेट का, लास्ट लेक्चर, इसमें हम मॉडिफाइड टैबलेट्स की बात करेंगे, वो भी छोटा लेक्चर होगा इसकी तरह, ठीक है बेटा। पढ़ते रहना है, रिवाइज करते रहना है, अदरवाइज प्रॉब्लम आएगी, ठीक है ना। एवोल्यूशन के ऊपर लास्ट ईयर क्वेश्चन आया हुआ है, तो बिल्कुल इस साल भी आएगा क्वेश्चन, बहुत ज्यादा संभावना है, ठीक है ना। पढ़ते रहो, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है बात बाकी आप ऐप का यूज करें, बहुत सारे बच्चे इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, फायदा उठा रहे हैं, ठीक है ना। और सबसे जरूरी चीज, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.